नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इस तरह के हमारे जो भी 100 वाट के बल्ब आते हैं, इनको जब हम मार्केट से ख़रीद के लाते हैं और लगाते हैं तो या तो हमारा उसी दिन ये बल्ब ख़राब हो जाता है या दो चार दिन चल के ये ख़राब हो जाता है। तो ऐसे में हम परेशान हो जाते हैं भाई, अगर कहीं 100 वाट का बल्ब हम जलाना भी चाहते हैं तो हमारा बल्ब जल्दी जल्दी ख़राब हो जाता है, कितना कोई बल्ब लगाएगा। जबकि यहाँ पे जो हमारे एलईडी बल्ब आते हैं, एलईडी बल्ब के साथ इतना इसमें प्रोटेक्शन दिया रहता है कि हमारा एलईडी बल्ब सालों साल चलता है और इसीलिए कंपनी जो है कि इस पर साल दो साल का गारंटी भी दे देती है और उतने दिन हमारा चलता भी रहता है। लेकिन दोस्तों यहाँ 100 वाट के जो बल्ब हमारे होते हैं इनमें कोई प्रोटेक्शन नहीं होता है। वोल्टेज चूँकि इस समय थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि लोड एलईडी बल्ब लगाने की वजह से हमारे जो घर के जो वोल्टेज है थोड़ा सा बढ़ के आ रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे में हमारा बल्ब जल्दी फ्यूज हो जाता है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आप अपने बल्ब को प्रोटेक्ट कर सकते हैं जिससे आपका बल्ब सालों साल तक चलता रहे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट भाई, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। तो आइए बताते हैं कि कैसे इसको आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे प्रोटेक्ट करने के लिए सबसे पहले एक तरीका होता है कि आप मार्केट से इस तरह से 4007 या चौवन जीरो आठ डायोड लाइए और इसके किसी भी एक, जैसे अपना Holder मान लीजिए इस तरह Holder आपका है तो Holder के किसी एक पॉइंट में एक डायोड लगा दीजिए और फिर यहाँ पे आप सप्लाई दीजिए या फिर दोनों में लगा दीजिए, ठीक है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये होता है कि जो हमारा बल्ब होता है वो ब्लिंकिंग करता है और ब्लिंकिंग हमको साफ दिखता भी है कि हमारा बल्ब जो है वो ब्लिंक कर रहा है। तो ऐसे में आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल नया तरीका आपको बताने वाले हैं कि आपका बल्ब भी ब्लिंकिंग नहीं करेगा और बल्ब भी आपका फुल्ली प्रोटेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आइए सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए कुछ मार्केट से आप ले सकते हैं, लेकिन जिनके पास इस तरह से कबाड़ में फेंका हुआ डीटीएच का पावर सप्लाई हो, वो डीटीएच पावर सप्लाई कबाड़ में जो आपका फेंका हो तो वहाँ से आप उसको उठा सकते हैं, ठीक है। इसमें से क्या निकालना है, देखिए ये कैपेसिटर आपको यहाँ से निकाल लेना है। तो मेरे पास दो पावर सप्लाई इस तरह से है और दोनों में कैपेसिटर लगा हुआ है, दोनों कैपेसिटर को हम यहाँ से निकाल लेते हैं, ठीक। एक को निकाल लिया, ठीक इसी तरह से दोनों को हम निकाल लेते हैं। तो दोनों कैपेसिटर हमने निकाल लिया। इसका जो नंबर है इस पर सैंतालीस यू एफ चार सौ पचास वोल्ट, ठीक है। और दूसरे का भी नंबर वही सेम है, थोड़ा इधर उधर रहेगा तो भी आपका चलेगा, यानी कम ज़्यादा होगा दोनों में तो भी आपका ये चलेगा। अब ये कैपेसिटर आप जब नया लेंगे तो इसके लेग बड़े होंगे, लेकिन हमने पुराने में से निकाला है तो इसके लेग हमारे छोटे-छोटे हैं, ठीक है। तो जब बड़े होंगे तो आपको लगाने में और आसानी होगी, लेकिन अगर नया नहीं है तो भी आप पुराने से आप इसको इसमें वायर जोड़ के बढ़ा सकते हैं। तो मैं यहाँ वायर नहीं बढ़ाता हूँ, आपको तरीका बता देता हूँ।
और जब आप नया लाएंगे या आपके पास पुराना हो तो उसमें वायर जोड़ के आप बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए एक का हमने माइनस साइड का जो है माइनस इधर है, माइनस साइड वाले को इस तरह से मोड़ दिया और दूसरे का यहाँ हम क्या करेंगे, प्लस वाले को इस तरह से मोड़ देंगे, ठीक है। मोड़ के और फिर यहाँ प्लस माइनस को आपस में हम इस तरह से जोड़ देंगे। इस तरह से हमें दोनों कैपेसिटर का एक एक लेग जो है ये इस तरह से आपस में लगा ले, यानी एक का प्लस और दूसरे का माइनस, इस तरह से लगा लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, अपना एक Holder लेंगे, ठीक है। Holder जो भी आपका है Holder लेके देखिए भाई इसको मैं बंद कर देता हूँ, क्योंकि मैं अंदर अभी नहीं फिट करूँगा, क्योंकि यहाँ अगर अंदर फिट कर देता हूँ तो फिर उसका पूरा प्रोसेस आपको मैं नहीं दिखा पाऊँगा, ठीक है। तो Holder को मैं यहाँ पैक कर देता हूँ और इसका कोई भी एक वायर, कोई भी एक वायर कैपेसिटर के प्लस या माइनस आप किसी पर भी जोड़ सकते हैं। तो मैं यहाँ माइनस पे Holder साइड वाला वायर यहाँ पे सोल्ड कर देता हूँ, ठीक। ये सोल्ड हो गया। अब हम क्या करते हैं, एक दूसरा वायर लेंगे जो कि हम बिजली से इसको कनेक्ट कर सकें। तो उसके लिए हमने एक वायर यहाँ पे देखिए लिया है, ठीक है। तो ये वायर हम ले लेंगे और इस वायर को देखिए, एक तो आपका ये डायरेक्ट रहेगा, यहाँ पे आपका कटा नहीं रहेगा, उसको आप डायरेक्ट रखेंगे, ठीक है। लेकिन मेरा यहाँ कटा है इसलिए फिर से इसको यहाँ पे सोल्ड करना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ मैं सोल्ड कर देता हूँ, ये तार हमारा डायरेक्ट रहेगा। जो दूसरा वायर है ये, ये आपको यहाँ पे जोड़ देना है। अब दोस्तों ये तो मैंने जोड़ दिया, आपको जला के भी मैं दिखा दूँ, दिखा दूंगा, लेकिन आपको पता कैसे चलेगा कि हाँ वाकई में ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो उसके लिए मैं एक स्विच ले लेता हूँ यहाँ और स्विच पे यहाँ दो वायर कनेक्ट कर लेता हूँ। इस तरह से दोनों सिरे पे हमने यहाँ स्विच को कनेक्ट कर दिया। ये स्विच आप मत लगाइएगा, बस आपको मैं दिखाने के लिए ये स्विच लगा रहा हूँ, ठीक है। तो अब इसको हमें कहाँ जोड़ना है, यहाँ पे देखिए कैपेसिटर के यहाँ इस पॉइंट पे जहाँ हमने वायर जोड़ा है, एक तार हम यहाँ पे जोड़ देते हैं, क्योंकि हमको पता चलना चाहिए कि ये सर्किट जो है हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है, सही से कर रहा है या नहीं कर रहा। और दूसरा वायर जो होगा इस छोर पे, यानी जहाँ हमारा वायर है इस पॉइंट पे हमें इस तरह से सोल्ड कर दिया, ठीक। अब ये भाई देखिए इसमें फुल्ली करंट रहेगा, आप इस तरह से प्रैक्टिकल भी करिएगा तो आप बहुत बचा के करिएगा, क्योंकि करंट मार सकता है, ठीक। कहीं भी टच करेंगे तो आपको करंट लग जाएगा। अब इसमें हम बल्ब को फिट कर देते हैं। ये हमारा 100 watt का बल्ब इसमें मैं लगा देता हूँ, ठीक। ये बल्ब लग गया और इसको मैं अब सप्लाई देता हूँ। तो अब इसको मैंने 220 वोल्ट एसी दे दिया और यहाँ स्विच को हम ऑन कर देते हैं।
तो यहाँ पे देख सकते हैं 220 वोल्ट सप्लाई देने के बाद जो हमारा बल्ब है यहाँ पे जल रहा है, लेकिन प्रोटेक्ट होके जल रहा है, यानी धीमा जल रहा है, ठीक है। तो अब हमारा ये सर्किट कैसे काम करता है, आइए स्विच को हम ऑन करते हैं बड़ी सावधानी पूर्वक। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे हमने स्विच को ऑन किया वैसे हमारा जो है कि ये बल्ब बहुत तेज़ी से जल रहा है, और जैसे ही स्विच को हम ऑफ कर देंगे वो ऐसे हमारा ये बल्ब जो है वो फुल्ली मतलब प्रोटेक्ट हो गया, यानी स्लो जलने लगा। तो जब वोल्टेज इसको कम मिलेगा तो बल्ब हमारा जल्दी ख़राब नहीं होगा। अगर आपको लगता है कि आपका बल्ब बहुत धीमा जल रहा है तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे मैं यहाँ से हटा देता हूँ, आपको एक कैपेसिटर केवल लगा देना है। देखिए यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा देना है। अब हम देखते हैं कि हमारा जो है वो कितना मतलब इसमें वोल्टेज डाउन हो रहा है। देखिए यहाँ पे एक कैपेसिटर से अब यहाँ कोई मतलब नहीं है, ठीक है, यहाँ देखिए कोई मतलब नहीं है, बस एक कैपेसिटर से यहाँ इसको सप्लाई जाएगी। तो अब फिर से हम इसको सप्लाई दे देते हैं। तो अब देख सकते हैं जो हमारा बल्ब है वो उससे तेज जल रहा है, ठीक है। और अब स्विच को हम यहाँ पे ऑन कर देते हैं। तो देखिए जैसे स्विच को मैंने ऑन किया, बल्ब हमारा फुल मतलब फुल रोशनी में जितना वोल्टेज आ रहा है पूरा फुल वोल्टेज इसको मिल रहा है, तो बहुत तेज़ी से जलने लगा। लेकिन जैसे ही आप करेंगे वो हल्का हो गया। और एक चीज़ यहाँ देख सकते हैं, यहाँ कोई ब्लिंकिंग आपको नज़र नहीं आएगा, चाहे आप कैमरे में देखिए चाहे आप कैसे भी, थोड़ा से भी ब्लिंकिंग आपको नज़र नहीं आएगा। तो दोस्तों ये रहा छोटा सा ये हमारा प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करने का तरीका। मात्र एक कैपेसिटर लगाइए, आपका बहुत बेहतरीन जलेगा। वीडियो पसंद आया हो तो भाई वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।